बच्चों नमस्कार, स्वागत है आपके अपने YouTube channel Agro Tech Study में। बच्चों काफ़ी दिन बाद मैं फिर हाजिर हूँ आपके लिए कुछ इन्फॉर्मेशन लेकर। और आज की एक इन्फॉर्मेशन है MP BOARD BHOPAL की नकल पकड़े जाने पर तीन साल की सज़ा। जी हाँ बच्चों, आज एक जो इन्फॉर्मेशन मैं दे रहा हूँ आपको बहुत अच्छी जानकारी है। और आप पहले मैं एक बत, बताना चाहूँगा कि आप लोग अच्छी प्रकार से इस समय पढ़ाई करें और अच्छी प्रकार से मेहनत करते रहें। समय आपके पास बहुत कम बच रहा है। बच्चों आप लोग कैसे हैं? उम्मीद करता हूँ सब बहुत अच्छे होंगे और तैयारी में फुल फॉर्म में लगे होंगे। इस समय रात दिन एक कर रहे होंगे आप लोग। हिंदी सबसे पहले इंग्लिश और फिर हिंदी का एग्ज़ाम है, आपको मालूम है। इसके बाद एग्रीकल्चर के स्टार्ट हो जाएंगे, या जो भी छात्र हैं आपके बाकी जो है मैथ बायो वाले, उनके भी आपके हैं आर्ट्स वाले, है ना। तो बच्चों मैं कहना चाहता हूँ आज इस वीडियो में मैं इतना बताना चाहूँगा कि नकल ना करें आप लोग। नकल स्कूल जहाँ भी आपका सेंटर है वहाँ पर आप लोग बिल्कुल लेकर ना जाएं, ठीक है ना। चिट वगैरह चीटिंग वगैरह करने से बचें, अपने आप पर भरोसा रखें, मेहनत करें, ठीक है ना। बिना मेहनत के आप लोग कुछ नहीं कर सकते हो। अगर आप पकड़े गए तो आप देख लीजिए आपका भविष्य बिल्कुल बर्बाद हो जाएगा, बिल्कुल भी आप कहीं के नहीं रहोगे। देख सकते हैं, मैं आपको ये खबर पूरी बता देता हूँ। जो ये आज की ही कटिंग है, दसवीं बारहवीं बोर्ड परीक्षा में नकल करने पर होगी तीन साल की जेल। तो आप लोग देख सकते हैं, आप जेल के शिकंजे में भी आ सकते हो। परीक्षा केंद्र के सौ गज के दायरे में आने पर होगी दंडात्मक कार्रवाई। तो ये आज का अखबार है बच्चों, इसकी कटिंग मैं आपको बता रहा हूँ। माध्यमिक शिक्षा मंडल की दसवीं बारहवीं परीक्षा में नकल करने वाले विद्यार्थी को तीन साल की जेल या पाँच हज़ार रुपये का जुर्माना हो सकता है। वहीं परीक्षा में प्रवेश लेने वाले विद्यार्थी को प्रवेश पत्र में गलती होने पर सुधार के लिए अंतिम मौका दिया गया है। जी बच्चों, एक खबर ये भी है कि यदि आपके प्रवेश पत्र में कोई गलती है नाम में या डेट ऑफ बर्थ में, तो बारह से चौदह फरवरी के बीच वह सुधार करवा सकते हैं। ये अपने स्कूल में आप लोग संपर्क कर लें। मध्य प्रदेश माध्यमिक शिक्षा मंडल की दसवीं बारहवीं बोर्ड परीक्षा सत्रह फरवरी शुरू हो रही है। बारहवीं परीक्षा में कुल इकहत्तर हज़ार नहीं सात लाख चौदह हज़ार नौ सौ बत्तीस परीक्षार्थी तथा दसवीं में कुल आपके जो विद्यार्थी हैं वो भी आप लोग देख सकते हैं दस लाख छियासठ हज़ार सात सौ इक्यानवे परीक्षार्थी शामिल हो रहे हैं। तो बच्चों ये पूरी खबर है, इसको आप लोग पढ़ोगे तो आपको समझ में आ जाएगा। आ, मैं आपको सिर्फ इतना बताना चाहूँगा कि आप लोग जो है ना नकल से जितना हो सके बचें और जितना हो सके। देखो कैलकुलेटर ले जाना भी अनिवार्य नहीं है, अनुचित साधन की श्रेणी में आएगा कैलकुलेटर, कैलकुलेटर भी आप लोग नहीं ले जा सकते हैं, ठीक है ना, ये आप लोग ध्यान रखें। एक चीज़ मैं क्लियर कर देता हूँ, जो प्राइवेट छात्र उनका देख लीजिए थोड़ा सा। दसवीं बारहवीं के नियमित विद्यार्थियों की प्रायोगिक परीक्षा बारह से पच्चीस मार्च के बीच होंगी, जबकि प्राइवेट विद्यार्थियों की जो प्रैक्टिकल है वो अठारह फरवरी से बीस मार्च के बीच आयोजित कराए जाएंगे, तो वो भी आप लोग ध्यान रखें।
बच्चों, एक चीज़ जिससे आप लोग पढ़ रहे होंगे, अच्छी प्रकार से पढ़ें और जी लगा के आप मेहनत करते रहें, कहीं भी किसी को कोई समस्या नहीं आ रही होगी, ऐसी हम उम्मीद करते हैं। दूसरी बात यह है बच्चों कि यदि आपको इम्पोर्टेंट क्वेश्चन जो छात्र मांग रहे थे आईएमपी क्वेश्चन, तो उसके लिए हमने पीडीएफ बनाई है और बहुत ही कम रेट पर हम उसको दे रहे हैं। तीन सौ रुपये उसका चार्ज रखा है हमने आपके लिए। तीन सौ रुपये इसलिए रखा है क्योंकि यह एक माध्यम है जिसके द्वारा आप लोग पढ़ सकते हैं। क्योंकि अगर आपको लगता है कि तीन सौ रुपये जो है आपके लगेंगे तो आप लोग पढ़ेंगे। मैं फ्री में भी दे सकता हूँ, लेकिन फ्री का प्रॉब्लम ये है कि अगर आपको फ्री में कोई चीज़ मिल जाए तो वो आप पढ़ेंगे नहीं। आप सोचेंगे अरे हाँ फ्री में है, ऐसे ही हो जाएगा तो ठीक है, नहीं, इस प्रकार की सोच जो है आपके दिमाग में आती है, इसलिए उसका तीन सौ रुपये चार्ज रखा हुआ है। बहुत कम रेट पर है। जो छात्र हैं जितनी जल्दी हो सके ले सकें, काफ़ी बच्चे ले चुके हैं, आप लोग भी चाहो तो ले सकते हो। बस आप व्हाट्सअप पर आइए seven two two four double zero two six two eight पर। यहाँ पर आप हमारी जो है व्हाट्सअप पर हेलो बोल करके और तीनों पीडीएफ प्राप्त कर सकते हो ओनली तीन सौ रुपये में फ़ोन पे या गूगल पे करने के बावजूद। ठीक है ना बच्चों? तो पीडीएफ आपको मिल ही जाएगी, आप बिल्कुल चिंता ना करें। अब इतनी छोटे आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रखे हुए हैं, इतनी छोटी पीडीएफ ज़्यादा बड़ी है नहीं है। साठ से पैंसठ क्वेश्चन आपके रहेंगे जिसमें पूरे ओटी रहेंगे। ओटी तो आपका एक भी बाहर नहीं जाएगा, क्वेश्चन भी कोई भी बाहर नहीं जाने वाला, ठीक है ना। बस आप लोग जो है एक बार उसको पढ़ लें और दो से तीन दिन में आप एक पीडीएफ को अच्छी प्रकार से याद कर सकते हैं। ज़्यादा बड़ी पीडीएफ हमने रखी ही नहीं है, बहुत छोटी पीडीएफ है। वो सभी प्रश्न हैं जो अक्सर एग्जाम में पूछे जाते हैं और आगे पूछे जाएंगे। दूसरी बात, एक और बात कहना चाहूँगा बच्चों, आप लोग अच्छी प्रकार से पढ़ें, यही कहना चाहूँगा लास्ट में। और कहीं भी यदि किसी को समस्या आए तो आपको पता ही है। और जो मैराथन का बोला था वो मैराथन भी मैं आगे लेने लेके आने वाला हूँ, तो उसकी भी आप लोग बिल्कुल चिंता ना करें, ठीक है बच्चों। चलिए, तो ये मैं आपको खबर दे रहा था, नकल से जितना हो सके बचें, अपने आप पर भरोसा रखें और अच्छी प्रकार से आप एग्जाम दें, ठीक है ना बच्चों। चलिए मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में।